नमस्ते फ्रेंट्स हरहर महातेव जी तैंस आज मैं आपको चीज बर्गर बना के दिखाने वाली हूँ तो चलो चुनो करते रेसिपी कज्दा पर चीज लोरी करलेंगे तो कडाई से दिखाने ओले हुए यार दासे तो इनको स्मेश कर लेंगे झाला मत्रोहां जाना पररे में जानान साहिव उपकोड़, n परतेशों उसब्जी लाती है थी पाल प्रबड़, जी आपता हैं इसमें घर्म जानना हर, छोटेश चमच, चमच, ठीन ग्यास कफलें कम करके अभी मसाला डाल देंगे यह जो कि डेड़ बड़े चम्मच आल दिये मैंने एक चम्मच हल्दी एक चम्मच नमक एक छोटी चम्मच गरब मसाला और आदी चम्मच मिर्च डाल दियों यह मेरी रेगुलर वाली जो तेज वाल मिर्च होती वह है यह अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च तो आप एक चम्मच भी डाल सकते हैं मसाले को मिलागे अलू डाल देंगे इसमें दो मिनिट के लिए इसको गयास का फ्लेम कम करके डखके रखतेंगे दो मिनट हो गई है और हमारी यह सब्जी बन गई है बस इतनी देर रखना होता है इसको क्योंकि थोड़े से मसाले कर्चे ना रह जाए इसलिए यह सब्जी बहुत साथी चीजों दे बढने के या मतलब कि जैसे ब्रेड रून बनाते हैं या डिकी बनाते हैं या कुछ भी बनाते हैं तो उसके लिए काम आते हैं हुग सेलशे कटलेट बनाते है दोट सिम्पल सी तर सी चछ चक टार सकता है जो है कि है तो आपको परोड़ satisf सुऔर प्रोड बनित में हर यह गार फिलंड है उससे बढ stimulतकि。 आदा चम्मच नमक और ये वेजिटेबल रोयले ये थोड़ा-थोड़ा करके डालूंगी और बनाती चाहूंगे इसको एक चम्मच इसमें सिर्का डालना है जो सफेद वाला सिर्का होता है तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं वैच में वन के तयार है और जैसे हम इसको फ्रिज में रखते हैं ठंदा करते हैं तो यह और भी जादा ठीक हो जाती है तो बहुती सिंपल सा तरीका इसका और हैंड्स प्लेंडर नहीं है तो इसको मिक्सी में बना सकते हैं वह भी मैं आपको कभी बना के दिखाऊंगी अगली बार और जैसे क्रीम से भी बना सकते हैं इसको क्रीम आती उससे भी आज मैंने दूर वेजटेबल ओल से बनाया था अगर ये बार मैं आपको क्रीम वाली मियोनी स्पिना के दिखाऊंगी तो सबसे पहले कोई गिलावास या पटोरी से ब्रैड का पीच का इस सम को निकालना है गूल शेप में अगर जो यह साइड के किनार है यह भी हमको रख ले रहे हैं ब्रैड क्रम्स बनाने की काम आएंगे तो हमारे दस पीच तैयार हो गया है गूल इनको में एक साइड रखतेंगे और इनके ब्रैड क्रम्स बनाएंगे में टुकुडे करके डाल देंगे तेल मैंने गरम होने के लिए रख दिया कड़ाई में इतने हम यह तैयारी कर लेगते हैं इसका बैटर बनाओंगी पानी इसमें आऊशकता के अनुसार डलेगा इसका जो बैटर होता है यह थोड़ा आमको पतले ही चाहिए होता है ज्यादा गाड़ानी चाहिए होता है कि अधिया तो सबसे पहले में ओनी लगाएंगे जो यह चीज यह डाल देंगे बीच में दूसरी वाली ब्रेड को इसके उपड़ रख देंगे अब यह सारे पहले मैं ऐसे तयार कर लेती हूं तेल हमारा गरम हो गया तो मैंने गया इसका फ्लेम कम कर दिया है अब यह हमारे तैयार हो गई है अब इससे जो आलू की सबजी है इससे कोटिंग करनी है तो इसको टीकी टाइप बना लेंगे इसको सारे द्रब से कवर कर देना है अब इसको टिप करके डालें के एसे सब तरफ से चरई से दबा दबा के पूरा कोड कर देना है इसको तरफ से देल करम हो आदिवा और देख ले देख लेते हैं? तेल गरम हो गया है अब इसको पहले इसमेडिक करेंगे जो बैदा का और रोट का गूल बनाए है तो बैड़ गरम इसको बनाए है वो दगाएंगे इसके उपड़ झाल बनाए है वो दित झाल बनाए है वो दो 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 करेंगे वोड़ रो बनाए है दो पीक खड़ कि याजाँ झाल बनाए है तो आप देख सकते हैं कि काफी किसी बनते हैं तो कि इसके उपर ब्रेड़ क्रम्स लगा हो इसलिए एक मैं आपको काट के बिखा रखती हूं कि अंदल से कैसा बनता है तो आप देख सकते तो आपको चीज रखाई है अब भी दिखती है और काफी अच्छा बनता है यह तो प्रेंट्स घैती मेरी आजकी चोटी सी रैसिपी यह आप रिसाॉस के साथ में खा सकते हैं चट्नी के साथ मीं खा सकते हैं जैसे मर्जी खा सकते हैं यह अगर अगर प्रेंट्स आपको पसंद आई तो प्लीज लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आपने अपना कीम्ती पैम निकाल के मेरी वीडियो को देखा आपका उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत अबार नमस्ते फ्रेंट्स हर हर महाद अगर फटेंट्स आपका उसाँ बहुत पो अगरव मेरी अखका इस्टाइब को दया है झाल